पॉइंट आपको सीखने को मिलेंगे। सबसे पहले ये जो कैंडल पैटर्न डेवलप हो चुका है वो कौन सा है, ट्रेंड लाइन ब्रेक जो हो चुका है उसके बाद कितना बड़ा मोमेंटम आ सकता है और जो रेंज बाउंड मोमेंटम का ब्रेकआउट मिला हुआ है उसका टारगेट कितना निकल के आ रहा है, ये सभी पॉइंट इस वीडियो में सीखने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बैंकनिफ्टी के डेली चार्ट का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप देखोगे तो एक long term down trend line हम लोगों को मिल रहा था और इस ट्रेंड लाइन का ब्रेक यहाँ पर मिल चुका है। और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, ब्रेक के बाद का जो क्लोज हम लोगों को यहाँ पर मिल चुका है वो आज के दिन के हाई के करीब का क्लोज मिल चुका है। मतलब ये हमें क्लियर कट इंडिकेट करता है कि मार्केट साइकोलॉजी जो है वो बुल्स के कंट्रोल में है। यहाँ पर मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो पॉजिटिव सेंटीमेंट डेवलप हो चुका है। ये हो गया फर्स्ट पॉइंट क्लियर। फिर नेक्स्ट पॉइंट जो आता है तो यहाँ पर ब्रेकआउट से पहले मार्केट में एक रेंज बाउंड मोमेंटम क्रिएट हुआ था। हालांकि ये रेंज बाउंड मोमेंटम बहुत ही छोटा है, सिर्फ तीन ट्रेडिंग सेशन यहाँ पर आए हैं, कम से कम छः ट्रेडिंग सेशन यहाँ पर मिल जाते हैं और फिर उसके बाद अगर ये ब्रेकआउट मिल जाता है तो हमें अच्छा खासा अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता था। लेकिन फिलहाल के लिए सिर्फ रेंज बाउंड ब्रेक हम लोग यहाँ पर कंसिडर करेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि यह शूटिंग स्टार जैसा कैंडल पैटर्न है क्या। तो हम लोगों के लिए शूटिंग स्टार जैसा कैंडल पैटर्न इस तरीके का होता है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नीचे के साइड का जो विक रहता है और ऊपर के साइड का जो रियल बॉडी रहता है इसके ऊपर हम लोग डिसीजन ले लेते हैं। ऊपर के साइड का रियल बॉडी मान लो कि एक्स पॉइंट का है तो नीचे के साइड का विक टू एक्स पॉइंट का होना चाहिए। और अगर ये डाउन ट्रेंड के एंड में आता है तब हम इसको बोलते हैं कि हैमर कैंडल पैटर्न। हम भी यहाँ पर हैमर कैंडल पैटर्न नहीं है, शूटिंग स्टार भी कैंडल पैटर्न नहीं है। ये जो कैंडल पैटर्न यहाँ पर डेवलप हो चुका है इस कैंडल पैटर्न को हम लोग बोलते हैं हैंगिंग मैन कैंडल पैटर्न। तो ये जो हैंगिंग मैन कैंडल पैटर्न यहाँ पर डेवलप हो चुका है, इस हैंगिंग मैन कैंडल पैटर्न का इंटरप्रिटेशन ये होता है कि प्रीवियस का जो ट्रेंड बना रहेगा उस प्रीवियस के ट्रेंड में यहाँ पर पॉज लग जाता है। तो मार्केट में यहाँ पर फ्रेश बायर की एंट्री कब हो जाएगी, जब मार्केट इस हाई को ब्रेक करेगा तभी जाके यहाँ पर फ्रेश बायर की एंट्री हो जाएगी। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि आज के दिन मार्केट ने जो हाई बनाया हुआ है इकतालीस हज़ार चार सौ के करीब का, मार्केट अगर इसके ऊपर निकलता है तो हम लोगों को यहाँ पे अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिलेगा, जिस केस में हम लोग इकतालीस हज़ार चार सौ का जो कॉल है वो इकतालीस हज़ार चार सौ के कॉल को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। और बाय करने के बाद इसका जो ऊपर के साइड में टारगेट निकल के आ रहा है वो इकतालीस हज़ार पाँच सौ पचास के करीब का टारगेट हम लोगों को मिल रहा है। और स्टॉप लॉस जो हम लोग यहाँ पर लगाएंगे वो इकतालीस हज़ार चार सौ इकतालीस हज़ार तीन सौ साठ के करीब का स्टॉप लॉस यहाँ पर हम लोग लगा देंगे। तो यहाँ पे हम लोगों को सिर्फ चालीस पचास पॉइंट का स्टॉप लॉस निकल के आ रहा है और ऊपर की साइड में एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशो वाला ट्रेड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये हो गया one of the most highly profitable trading opportunity जिसका सक्सेस रेट और रिस्क रिवॉर्ड रेशो अच्छा रहने की प्रोबेबिलिटी है। अभी इंट्राडे चार्ट में देख लेते हैं कि कहाँ पे हम लोगों को एक बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलने वाला है।
तो अभी आपके सामने मैंने इंट्राडे का चार्ट लगाया हुआ है। इंट्राडे के चार्ट में अगर आप देखोगे तो मॉर्निंग सेशन में मार्केट ने यहाँ पे सेम एक hanging man type candle pattern develop किया हुआ था और जैसे ही मार्केट ने हैंगिंग मैन कैंडल पैटर्न को ब्रेक किया, मार्केट ने एक अपसाइड का मोमेंटम दिखाया। दोबारा जब मार्केट नीचे आ गया तो जहाँ पर मार्केट ने हैमर लाइक कैंडल पैटर्न बनाया हुआ था वहाँ से सपोर्ट लेके दोबारा ऊपर चला गया है। अगर आप यहाँ पर ठीक से देखोगे तो आपको बहुत सारे पॉइंट क्लियर हो जाएंगे कि मार्केट में जो है वो एक रेंज बाउंड का मोमेंटम डेवलप हो चुका है। अभी जब भी मार्केट ने इस तरीके का रेंज बाउंड का मोमेंटम डेवलप होता है तो रेंज बाउंड का फेज कितना लंबा है ये हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। अभी मैं ज़्यादा इलेबोरेट करने के लिए अभी आपके सामने मैंने पाँच मिनट का चार्ट लगाया हुआ है। पाँच मिनट के चार्ट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हम लोगों को जो कैंडल पैटर्न और जो प्राइस एक्शन इंडिकेट कर रहा है उस हिसाब से ये यहाँ पे जो रेंज बाउंड पैटर्न डेवलप हो चुका है, ये रेंज बाउंड पैटर्न का ब्रेकआउट हमारे लिए अच्छे तरीके से काम कर सकता है। लेकिन उसके लिए इंपॉर्टेंट यह है कि मार्केट जो है वो मार्केट एक रेंज में ओपन होना चाहिए। जी जहाँ पर अभी मार्केट क्लोज हुआ है वहाँ के नियर अबाउट या थोड़ा सा डाउन साइड में मार्केट ओपन होता है और फिर ऊपर की साइड में इस लेवल को मतलब इकतालीस हज़ार तीन सौ अट्ठासी के लेवल को अपसाइड की तरफ मार्केट ब्रेक करता है तो एक बड़ा अपसाइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल चुका है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दो बजे के बाद मार्केट ने बहुत ही टाइट रेंज बनाया हुआ है। इस टाइट रेंज में बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर पोजीशन बनाए रहेंगे तो ये लोग अगर ट्रैप हो जाएंगे तो एक बढ़िया अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिलेगा, जिसमें हम लोग इकतालीस हज़ार चार सौ का जो कॉल है वो इकतालीस हज़ार चार सौ के कॉल को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। हमारा जो स्टॉप लॉस निकल के आएगा यहाँ पर जो लो बन चुका है वो एज अ स्टॉप लॉस की तरह यूज करेंगे। ऊपर की साइड में पहला टारगेट जैसा मैंने आपको बताया इकतालीस हज़ार इकतालीस हज़ार पाँच सौ पचास के करीब का पहला टारगेट निकल के आ रहा है। अगर मार्केट इकतालीस हज़ार पाँच सौ पचास के बीच में जाके कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेट करता है और फिर उस हाई को ब्रेक करता है तो एक बड़ा शॉर्ट कवरिंग का रैली भी हम लोगों को देखने को मिल सकता है, जिसके लिए हमें तैयार रहना है। अगर आप देखोगे तो आज के दिन डेली चार्ट के ऊपर और इंट्राडे चार्ट के ऊपर हम लोगों को सेम सिग्नल मिल रहा है, तो इसका प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहने की हाई हाई उम्मीद मुझे है। तो यहाँ पे मैं एक बड़े क्वांटिटी के साथ कल के दिन ट्रेड करना प्रेफर करूँगा। मार्केट नीचे आने की प्रोबेबिलिटी कब है, यहाँ पर जो कंसोलिडेशन का जोन ब्रेक मार्केट ने बनाया हुआ है तो नीचे की साइड में इकतालीस हज़ार तीन सौ बीस का जो लेवल है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम करेगा। कल के दिन मार्केट अगर फ्लैट ओपनिंग के बाद इस लेवल के नीचे आता है तो उस केस में हम लोग इकतालीस हज़ार तीन सौ का जो पुट है वो इकतालीस हज़ार तीन सौ के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। इसका जो स्टॉप लॉस निकल के आएगा साठ से सत्तर पॉइंट ऊपर का स्टॉप लॉस लगाएंगे और नीचे की साइड में जो टारगेट निकल के आ रहा है वो इकतालीस हज़ार दो सौ तीस के करीब का टारगेट हम लोगों को यहाँ पे मिल रहा है। लेकिन ये जो लेवल है इस लेवल को मार्केट ने ऑलरेडी दो बार टेस्ट किया हुआ है और एक बार टेस्ट करके अगर ब्रेक मिल जाता है तो मार्केट नीचे की साइड में इकतालीस हज़ार एक सौ साठ के लेवल तक आ सकता है। ये हमारा नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर निकल के आ रहा है। मार्केट अगर कल के दिन बड़े गैप अप या गैप डाउन के साथ खुलता है तो इमीडिएटली ट्रेड करने की कोशिश मत कीजिए। जैसे ही हम लोग ओपन इंटरेस्ट के डेटा का कंफर्मेशन लेके कोई अच्छा सिग्नल मिलेगा तो अपने इस फ्री वाले चैनल में मैं अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है।
अभी देख लेते हैं कि यहाँ पर निफ्टी में किस तरीके का सिनेरियो डेवलप हो चुका है। कल के सेशन में अगर आप लोग देखोगे तो कम्प्लीटली इनडिसीजन फेज का एक दोजी कैंडल यहाँ पर डेवलप हो चुका था और सेम उसी तरीके का दोजी कैंडल हम लोगों को आज के दिन भी मिल चुका है। मतलब मार्केट यहाँ पर ऊपर जा रहा है, हायर क्लोजिंग हम लोगों को देखने को मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर doji candle clear cut indicate कर रहा है कि फ्रेश बायर यहाँ पर मार्केट में आने के लिए इंटरेस्टेड नहीं है। अगर फ्रेश बायर मार्केट में आ जाते तो इसका क्लोजिंग जो था वो आज की तरह के लेवल के करीब हो जाता था। कल के दिन हम लोगों को यहाँ पे बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलने की हाई प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि ऊपर के साइड में अगर आप देखोगे तो हम लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का जोन निकल के आ रहा है। मैं यहाँ पे आपको रेजिस्टेंस का जोन बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आप देखोगे तो मार्केट ने यहाँ पर जो कैंडल पैटर्न बनाया था उसको शूटिंग स्टार कैंडल पैटर्न बोलते हैं। यहाँ पर जो कैंडल पैटर्न बनाया हुआ था ये एक बेरिश इनगल्फ कैंडल पैटर्न है। तो दो कैंडल पैटर्न यहाँ पर ऑलरेडी डेवलप हो चुके थे और फिर उसके बाद एक बड़ा डाउनफॉल हम लोगों को देखने को मिला है। अगर आप देखोगे तो पिछले कुछ दिनों से मार्केट में अच्छा खासा बायर का इंटरेस्ट हम लोगों को दिखाई दे रहा था, लेकिन पिछले दो दिनों का मोमेंटम अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बायर की तरफ से कुछ खास एक्टिविटी नहीं हो रहा है और यहाँ पर सेलर भी उतने एक्टिव नहीं हो रहे हैं। तो ये न्यूट्रल काइंड ऑफ डे हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल चुके हैं। अभी आने वाला डिसीजन का फेज कब बन सकता है, जब मार्केट यहाँ पे कुछ दिनों को लिए मतलब कम से कम चार से पाँच दिनों के लिए कंसोलिडेट होकर फिर इस लेवल को ब्रेक करेगा तो ही मार्केट में अपसाइड के मोमेंटम को हम लोग कंटिन्यू बोल सकते हैं और जो मार्केट को अठारह हज़ार अठारह हज़ार दो सौ तक ऊपर की साइड में लेके जा सकता है। अगर मार्केट को यहाँ से नीचे गिरना है तो सबसे पहले मार्केट को यहाँ पे एक shooting star like candle pattern बनाना पड़ेगा या फिर यहाँ पे कोई बेरिश इनगल्फिंग कैंडल पैटर्न बनाना पड़ेगा, उसके बाद ही मार्केट में तेज गिरावट हम लोगों को देखने को मिल सकती है। लेकिन जिस तरीके का ओपन इंटरेस्ट का डेटा फिलहाल के लिए डेवलप हो चुका है वो इंडिकेट करता है कि मार्केट यहाँ पर रेंज बाउंड होने की हाई प्रोबेबिलिटी है। अगर कल के मॉर्निंग सेशन में ओपन इंटरेस्ट के डेटा में कोई बड़ा चेंज आता है तभी हम लोगों को एक बड़ा मोमेंटम कल के दिन देखने को मिल सकता है। अभी यह हो गया डेली चार्ट का एनालिसिस। अभी पंद्रह मिनट चार्ट के ऊपर देख लेते हैं कि किस तरीके का सिनेरियो यहाँ पर डेवलप हो चुका है। जैसा मैंने आपको बैंक निफ्टी में बताया हुआ है, मार्केट में अगर शूटिंग सॉरी हैंगिंग मैन जैसा कैंडल पैटर्न टॉप के ऊपर डेवलप हो जाता है और उस कैंडल पैटर्न के हाई को मार्केट ब्रेक करता है तो एक अच्छा ऑप्शन बायर के लिए अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। उसी तरीके का अपसाइड का मोमेंटम हम लोगों को निफ्टी में आज के दिन देखने को मिला हुआ था। जो लोग मेरे फ्री चैनल में जुड़े हुए हैं, हम लोगों ने ये दोनों मोमेंटम को कैच किया हुआ आपको यहाँ पर क्लियर कट दिखाई दे रहा है। पहला जो मोमेंटम था उसके पीछे का लॉजिक मैं आपको एक्सप्लेन करके बताता हूँ, तो नेक्स्ट टाइम जब आपको ये अपॉर्चुनिटी मिलेगा तो आप इसको आसानी से कैच कर पाओगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात, आज का जो क्लोजिंग हुआ था एक हायर क्लोजिंग सॉरी आज का जो ओपनिंग हुआ था एक हायर ओपनिंग हम लोगों को देखने को मिल चुका था। हायर ओपनिंग के बाद पहला कैंडल जब भी मार्केट एज ए हैंगिंग मैन के वाला कैंडल पैटर्न बनाता है तो जैसे ही हैंगिंग मैन कैंडल पैटर्न का हाई ब्रेक हो जाता है एक क्विक मोमेंटम हम लोगों को देखने को यहाँ पर मिल जाता है जो ऑप्शन बायर को अच्छा मुनाफा दे सकता है। फिर उसके बाद दोबारा जब मार्केट नीचे आ गया था तो यहाँ पर आज के दिन का जो लो बन चुका था ये लो एज ए सपोर्ट की तरह यहाँ पर काम कर दिया और यहाँ पर एक सिंपली प्राइस एक्शन मार्केट ने बनाया। बस इसी प्राइस एक्शन के हाई के ऊपर हम लोगों ने मतलब सत्रह हज़ार छः सौ नब्बे के ऊपर जो मैंने आपको बाय बताया हुआ था इसके पीछे का सेम लॉजिक ये था कि मार्केट जो था वो अपने प्रीवियस लो को एज ए सपोर्ट की तरह यूज कर रहा था। यहाँ पर मार्केट ने जो कैंडल पैटर्न बनाया हुआ था एक बुलिश इनगल्फिंग कैंडल पैटर्न है जो हमें इंडिकेट करता है कि प्रीवियस वाला जो डाउन ट्रेंड यहाँ पर बन चुका था, इस डाउन ट्रेंड को यहाँ पर पॉज लग चुका है। मार्केट में फ्रेश बायर की एंट्री कब होगी वो हमें प्राइस एक्शन के इंडिकेशन मिल जाएगा कि कोई यहाँ पे प्राइस एक्शन ने जो हाई बनाया हुआ था इस हाई को मार्केट ने यहाँ पर निकाल दिया था। तो ये हमें इंडिकेट कर रहा था कि यहाँ पर मार्केट में जो है वो फ्रेश बायर इंटर होने के लिए तैयार है। बस उसी एनालिसिस के ऊपर मैंने ये आपको बताया हुआ था। तो आपको ये एनालिसिस का लॉजिक अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और लाइक करने के बाद आपके जो भी कुछ डाउट रहेंगे मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं उसको क्लियर करने की कोशिश करूंगा। अभी इंपॉर्टेंट बात, कल के दिन हम लोगों को कहाँ पे ट्रेडिंग का अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात हम लोगों को चार्ट के ऊपर देखना पड़ेगा कि इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन हमें मिल रहा है क्या। तो अगर आप इस चार्ट को ठीक से देखोगे तो आपको यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन दिखाई दे रहा है। मार्केट जब भी इस ट्रेंड लाइन के करीब आता है मार्केट में एक अच्छा खासा बाउंस बैक हम लोगों को देखने को मिलता है। इनिशियली अगर आप देखोगे तो यहाँ से एक अच्छा खासा बाउंस बैक मिला, फिर यहाँ से अच्छा खासा बाउंस बैक मिला, फिर यहाँ से मिला, फिर यहाँ से मिला। तो ऑलरेडी मार्केट तीन चार बार इस लेवल से बाउंस बैक दे दिया है। लेकिन अगर आप देखोगे तो जब भी मार्केट इस प्रीवियस हाई को निकलता है उस हाई के ऊपर मार्केट सस्टेन होने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अभी तक इस हाई को मार्केट निकल नहीं पाया। तो ये हाई जो है ये हमारे लिए क्रूशियल हाई बन चुका है। तो कल के दिन हम लोगों को अगर इसी लेवल के करीब ओपनिंग मिल जाता है तो one of the best opening हमारे लिए मिल जाएगा। अगर यहाँ पर हम लोगों को कल के दिन कोई शूटिंग स्टार जैसा कैंडल पैटर्न या इस तरीके का प्राइस एक्शन वाला पैटर्न मिलता है तो उस केस में हम लोग सत्रह हज़ार सात सौ पचास का जो पुट है वो सत्रह हज़ार सात सौ पचास के पुट को यहाँ पर बाय करेंगे। इसमें हमारा एकदम छोटा सा स्टॉप लॉस यहाँ पे निकल के आएगा। पहला टारगेट हमारा सात सौ के लेवल के करीब का रहेगा। अगर इस लेवल को मार्केट डाउन साइड में ब्रेक करता है तो बड़ा फॉल हम लोगों को देखने को मिल सकता है। मार्केट में यहाँ पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि मार्केट सत्रह हज़ार सात सौ के नीचे यहाँ पर मार्केट थोड़े टाइम के लिए कंसोलिडेट करे और फिर इस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करे तो एक बड़ा टारगेट हम लोगों को देखने को मिल सकता है जो ऑलमोस्ट सौ पॉइंट मार्केट को नीचे लेके जा सकता है। अभी इसके पीछे का लॉजिक क्या है, अगर आप यहाँ पर देखोगे तो अच्छे खासे बाइंग के पोजीशन बने हुए हैं और वो ओपन इंटरेस्ट का डेटा इंडिकेट कर रहा है कि ये पोजीशन कैरी फॉरवर्ड किए हुए है। तो जैसे ही मार्केट इस लेवल के नीचे सस्टेन होना स्टार्ट कर देगा, यहाँ पर जितने भी लोगों ने बाई के पोजीशन बनाए रहेंगे वो लोग यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे और ट्रैप होने के बाद कल के दिन जो रहेगा वो वेंसडे रहेगा, उनके पास एक ही दिन है, तो हाई प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट में से वो एग्जिट हो जाएंगे एक्सपायरी से पहले। तो ये क्विक मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। मार्केट में इस टाइप का जो सिनेरियो बनता है तो ये हमें क्लियर कट इंडिकेशन देता है कि मार्केट जो है वो एक रेंज बाउंड जोन में फंसा हुआ है। तो कल के दिन आपको बहुत ही कॉशियसली ट्रेड करना पड़ेगा क्योंकि इसके पीछे का रीजन है प्राइस एक्शन और ओपन इंटरेस्ट का डेटा। ओपन इंटरेस्ट का डेटा हम लोगों को इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट में ट्रैपिंग के लिए लेवल ब्रेक होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
जब तक मार्केट इस तरीके के लेवल को ब्रेक नहीं करता, बड़ा मोमेंटम हम लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। इन बिटवीन मार्केट फंसा रहा तो ऑप्शन बायर की जगह ऑप्शन सेलर के लिए ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। अभी इस केस में ऑप्शन सेलर के कहाँ पे पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं, तो ऊपर की साइड में जो हम लोगों को रजिस्टेंस यहाँ पर निकल के आ रहा है 17,750 का लेवल, ये हम लोगों को कॉल राइटिंग के लिए अच्छा लेवल यहाँ पर मिलेगा। और नीचे की साइड में जो सपोर्ट का लेवल निकल के आ रहा है 17,650 का लेवल, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का लेवल है। इसके पुट को हम लोग यहाँ पर राइट कर सकते हैं। तो जितना ज़्यादा टाइम मार्केट यहाँ पे स्पेंड करेगा, यहाँ पे आपको प्रीमियम डीके का बेनिफिट मिल जाएगा। अगर आपको ऑप्शन राइटिंग के भी अपडेट चाहिए तो मुझे वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में वैसे बता दीजिए, तो हम उसके भी अपडेट देना चालू चालू कर देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.